हेलो एवरीवन, मेरे चैनल एजुकेशन विज्ञान आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज है 24 फरवरी और आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं झारखंड के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स और साथ में नेशनल करंट अफेयर्स जो आपके झारखंड के सभी प्रतियोगी एग्जाम के लिए फ़ायदेमंद हो सकते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले बता दें कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि मेरे द्वारा दिए गए इस तरह का लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए समय न लेते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये रहा आज का फर्स्ट क्वेश्चन, झारखंड के किस शहर में तीरंदाजी महाकुंभ का आयोजन किया जा रहा है? यानी झारखंड के किस शहर में जो है कि तीरंदाजी महाकुंभ का आयोजन किया जा रहा है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, यानी कि रांची शहर में जो है कि तीरंदाजी महाकुंभ का आयोजन किया जा रहा है। ठीक है, चलिए यहाँ पे देख लेते हैं क्या है कि अंतर जिले का तीरंदाजी महाकुंभ मई से जून में झारखंड के रांची शहर में कराया जाएगा। यानी जो तीरंदाजी महाकुंभ जो है वह मई से जून, यानी कि मई और जून में जो है कि झारखंड के रांची शहर में कराया जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। रन ओथान के विजेताओं को कुल कितने रुपये की राशि इनाम में दिया जाएगा? यानी कि रन ओथान के जो भी विजेता होंगे उनमें जो है कि कुल कितने राशि का जो है इनाम दिया जाएगा? तो यह राशि है चौदह दशमलव आठ सात यानी सतासी लाख, यानी चौदह दशमलव सतासी लाख। ठीक है, यानी option number B is right. ठीक है, option number B is right. चलिए यहाँ पे देख लेते हैं कि रन ओ थान का आयोजन पांच अलग-अलग कैटेगरी में किया गया है। इसके विजेताओं के बीच कुल चौदह दशमलव आठ सात लाख रुपये के इनाम बांटे जाएंगे। इनामी राशि खेल विभाग की ओर से दिए जाएंगे, जबकि रजिस्ट्रेशन शुल्क सरकार के खाते में जमा किए जाएंगे। ठीक है, यानी यह जो इनामी राशि जो है वह खेल विभाग की ओर से दिया जाएगा और जो रजिस्ट्रेशन का जो शुल्क था वह जो है कि सरकार के खाते में जमा किया जाएगा। ठीक है, और यहाँ पे बता दें कि जो रन ओथान का आयोजन जो है वह पांच अलग-अलग कैटेगरी में किया गया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में झारखंड के किस विचारक को झारखंड रत्न से सम्मानित किया गया है? यानी हाल ही में झारखंड के किस विचारक को झारखंड रत्न से सम्मानित किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर होगा option number B, option number B is right, यानी कि डॉक्टर मयंक मुरारी। किन्हें? तो डॉक्टर मयंक मुरारी। चलिए यहाँ पे डिटेल्स में देख लेते हैं इनके बारे में क्या है कि लोक सेवा समिति ने लेखन एवं चिंतन के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य के लिए झारखंड के विचारक डॉक्टर मयंक मुरारी को झारखंड रत्न से सम्मानित किया गया है। यानी कि लोक लेखा, लोक सेवा समिति ने क्या किया कि लेखन एवं चिंतन के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए जो है कि झारखंड के विचारक मयंक मुरारी को जो है कि झारखंड रत्न से सम्मानित किया गया। और डॉक्टर मयंक की अभी तक आधा दर्जन पुस्तकें प्रकाशित हो चुकी है। यानी जो डॉक्टर मयंक जो हैं उनकी अभी तक आधा दर्जन पुस्तक जो हैं प्रकाशित हो चुकी है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। निम्न में से किसे राष्ट्रीय महिमा सम्मान 2020 से नवाजा गया है? यानी कि 2020 का जो राष्ट्रीय महिमा सम्मान है वह किसे नवाजा गया है? तो यह जो है कि प्रभाकर तिर्की को नवाजा गया है। सो इसका जो option number A is right, option number A is right. ठीक है, प्रभाकर तिर्की। चलिए इसके बारे में यहाँ देख लेते हैं कि प्रभाकर तिर्की को मसीही समाचार पत्र महिमा का आंचल द्वारा नागपुर यानी जो महाराष्ट्र में है राष्ट्रीय महिमा सम्मान से नवाजा गया है। उत्कृष्ट सम्मान, समाज सेवा, राजनीतिक कार्य एवं सद्भावना के लिए उन्हें यह पुरस्कार दिया गया है। महाराष्ट्र विधानसभा अध्यक्ष नाना पटोले ने उन्हें पुरस्कृत किया है। यानी यहाँ से प्रश्न यह भी बन सकता है कि जो प्रभाकर तिर्की को जो जो पुरस्कार दिया गया है वह किसके द्वारा, किन, किन्होंने पुरस्कृत किया है? तो महाराष्ट्र के जो विधानसभा अध्यक्ष हैं कौन? तो नाना पटोले, उन्होंने ही इन्हें पुरस्कृत किया है। ठीक है, यानी प्रभाकर तिर्की को जो मसीही समाचार पत्र है महिमा का आंचल, कौन सा? महिमा का आंचल द्वारा जो है नागपुर में यानी कि महाराष्ट्र में है, तो उन नागपुर में क्या किया गया है कि राष्ट्रीय महिमा सम्मान से इन्हें नवाजा गया है। और किस लिए? तो यह जो है कि समाज में जो उत्कृष्ट सेवा किए समाज में और राजनीतिक कार्य किए और सद्भावना के लिए जो है कि यह पुरस्कार दिया गया है। किसके द्वारा? तो महाराष्ट्र के विधानसभा अध्यक्ष नाना पटोले के द्वारा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। झारखंड के किस गजल गायिका को उमंगेश्वरी महोत्सव में उमंगेश्वरी सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि मृणालिनी अखौरी, मृणालिनी अखौरी। ठीक है, मृणालिनी अखौरी जी को जो है कि उमंगेश्वरी सम्मान से सम्मानित किया गया है। Option number A is right. ठीक है, चलिए यहाँ पे देख लेते हैं डिटेल्स में गजल गायिका मृणालिनी अखौरी को औरंगाबाद, जो कि बिहार में है, ठीक है, औरंगाबाद में आयोजित उमंगेश्वरी महोत्सव में उमंगेश्वरी सम्मान से सम्मानित किया गया। यह उत्सव औरंगाबाद पर्यटन विभाग और जल प्रशासन की ओर से आयोजित किया गया था। यानी यह जो पर्यटन, यह जो है कि पर, औरंगाबाद पर्यटन विभाग और जिला प्रशासन के द्वारा जो है कि यह उत्सव को आयोजित किया गया था, ठीक है। तो इसका जो ऑप्शन क्या होगा, ए इज राइट, ठीक है। और यह जो मृणालिनी अखौरी जो हैं यह झारखंड के रांची शहर के रहने वाले हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मेकन लिमिटेड के नए वाणिज्य निदेशक किन्हें नियुक्त किया गया है? मेकन लिमिटेड के नए वाणिज्य निदेशक किन्हें नियुक्त किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर होगा option number B, option number B is right, यानी कि संजय कुमार वर्मा, ठीक है। संजय कुमार वर्मा जी को जो है कि मेकन लिमिटेड का वाणिज्य निदेशक नियुक्त किया गया है। किन्हें? तो संजय कुमार वर्मा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ तक अभी हमने देखा, जितने भी क्वेश्चन देखा वह झारखंड के करंट अफेयर्स थे। अब यहाँ पे कुछ क्वेश्चन हम देखने वाले हैं जो नेशनल यानी कि इंडिया से रिलेटेड हैं, ठीक है। यहाँ पे हम देख रहे हैं कि निम्न में से कहाँ की राज्य सरकार रियायती दर पर भोजन उपलब्ध कराने के लिए अटल किसान मजदूर कैंटीन खोलेगी? यानी कौन सी राज्य सरकार है जो रियायती दर पर भोजन उपलब्ध कराने के लिए अटल किसान मजदूर कैंटीन खोलेगी? तो इसका जो राइट आंसर होगा option number D, option number D is right, यानी कि हरियाणा की सरकार, ठीक है। यानी हरियाणा की सरकार जो है वह क्या है कि अटल किसान मजदूर कैंटीन खोलने वाली है, ठीक है। यानी कि राज्य रियायती दर पर जो है कि भोजन उपलब्ध कराया जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे क्या होगा, जब यहाँ पे इस कैंटीन में दस रुपया में जो है कि फुल प्लेट जो है कि खाना मिलेगा खाने के लिए, ठीक है। यानी इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, हरियाणा की राज्य सरकार, ठीक है। चलिए यहाँ पे इसके बारे में जब हरियाणा आया है तो हरियाणा के बारे में कुछ देख लेते हैं। तो हरियाणा राज्य का जो गठन हुआ है वह एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को, और हरियाणा की जो राजधानी है वह कहाँ है? तो चंडीगढ़। कहाँ? चंडीगढ़। और भी देख लेते हैं यहाँ पे जो हरियाणा का सबसे बड़ा शहर है वह फरीदाबाद है। कौन सा है? तो फरीदाबाद। और वहाँ की जनसंख्या जो है वह दो करोड़ तिरपन लाख इक्यावन हज़ार चार सौ बासठ है, ठीक है। और इसमें जो कुल जिले हैं, जिलों की संख्या कितनी है? तो बाईस है, ठीक है, जिलों की संख्या बाईस। और यहाँ पे जो राजभाषा है वह हिंदी है, क्या है? हिंदी, ठीक है। और यहाँ पे हरियाणवी और पंजाबी भाषा भी बोली जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे इसके और आगे देख लेते हैं इसमें कि जो हरियाणा के राज्यपाल जो हैं वह सत्यदेव नारायण आर्य हैं। कौन? तो सत्यदेव नारायण आर्य। कहाँ के? तो हरियाणा के राज्यपाल हैं। और मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर, यानी हरियाणा के मुख्यमंत्री जो हैं वह मनोहर लाल खट्टर हैं। और वह जो है कि भाजपा राजनीतिक पार्टी से हैं, यानी बीजेपी राजनीतिक दल से हैं, ठीक है। चलिए, और वहाँ की जो विधानमंडल है वह एक सदनीय है और विधानसभा सीटें जो हैं कि नब्बे हैं और राज्यसभा में सीटें हैं पाँच और लोकसभा में दस, ठीक है। यानी विधानसभा में नब्बे सीटें हैं, राज्यसभा में पाँच सीटें और लोकसभा में दस सीटें हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। भारत को एक स्थिरता सूचकांक पर कौन से स्थान दिए गए हैं जो प्रति व्यक्ति कार्बन उत्सर्जन को ध्यान में रखता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा option number C, option number C is right, यानी कि सतहत्तरवें, ठीक है। यानी कि <clears throat> भारत को जो है कि स्थिरता सूचकांक पर जो है कि सतहत्तरवें स्थान प्राप्त हुआ है जो प्रति व्यक्ति कार्बन उत्सर्जन को ध्यान में रखता है। Option number C is right. यहाँ पे देख रहे हैं कि एक संयुक्त राष्ट्र समर्थित रिपोर्ट के अनुसार भारत एक स्थिरता सूचकांक पर सतहत्तरवें स्थान पर है जो प्रति कार्बन प्रति व्यक्ति कार्बन उत्सर्जित को ध्यान में रखता है, ठीक है दोस्तों। तो यही था हमारा आज का ये लास्ट क्वेश्चन था इसे। अब यहाँ पे देख लेते हैं हमारा आंसर ऑफ द डे, जो कि मैंने पिछले वाले वीडियो में आप लोगों का आप लोगों को देता हूँ, ठीक है। तो बहुत सारे लोग जो हैं कि इसका आंसर कमेंट बॉक्स में देते हैं जो कि राइट होता है। और यहाँ पे देख रहे हैं इसका जो क्वेश्चन ऑफ द डे है आज का, झारखंड के किस महिला सांसद को चैंपियन ऑफ चेंज अवार्ड से सम्मानित किया गया है? यानी झारखंड की कौन सी सांसद महिला हैं जिन्हें चैंपियन ऑफ चेंज अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि गीता कोड़ा। बहुत से लोगों ने इसका सही रिप्लाई किया था, यानी कि गीता कोड़ा, जो मधु कोड़ा की पत्नी गीता कोड़ा को दिया गया है। और इसके साथ ही जो है कि जो हमारे चीफ मिनिस्टर मुख्यमंत्री जो हैं हेमंत सोरेन जी, उन्हें भी यह मिला है। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि interactive forum on Indian economic के तत्वाधान।
20 जनवरी तत्वावधान में 20 जनवरी 2020 को विज्ञान भवन नई दिल्ली में आयोजित समारोह में सांसद गीता कोड़ा को चैंपियन ऑफ चेंज अवार्ड से सम्मानित किया गया है। गीता कोड़ा पश्चिमी सिंहभूम की सिंहभूम सदस्यीय संसदीय क्षेत्र की सांसद है। यानी गीता कोड़ा जो हैं वह पश्चिमी सिंहभूम की सिंहभूम संसदीय क्षेत्र की सांसद हैं। उन्हें यह भारत उन्हें भारत के पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने चैंपियन ऑफ चेंज अवार्ड 2019 से सम्मानित किया है और यह सम्मान उन्हें विधायक व सांसद के रूप में लंबे समय से समाज के हित के लिए कार्यों के लिए दिया गया है। मतलब हित, समाज के हित में किए गए कार्यों के लिए दिया गया है। कौन सा अवार्ड? तो चैंपियन ऑफ चेंज अवार्ड, ठीक है। और यह अवार्ड जो है हमारे मुख्यमंत्री जी को भी मिल चुका है, ठीक है, यानी मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी को। समझ गए? चलिए, तो ये था हमारा आज का आंसर ऑफ द डे और आज का ये है हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे. तो भारतीय अंडर 21 रिकर्व आर्चरी टीम में निम्न में से किस तीरंदाजी खिलाड़ी का चयन किया गया है? भारतीय अंडर 21 रिकर्व आर्चरी टीम में निम्न में से किस तीरंदाजी खिलाड़ी का चयन किया गया है? यह है ऑप्शन दीपिका कुमारी, कोमालिका बारी, अतनु दास, सीमा वर्मा। तो इसका जो राइट आंसर होगा आप हमारे कमेंट बॉक्स में जाकर दे सकते हैं, ठीक है। बहुत से लोग जो हैं कि आंसर करते हैं, तो अगर आप लोगों को मालूम हो तो आप इसका आंसर डिटेल्स में लिख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये था हमारा आज का क्वेश्चन ऑफ द डे. अगर आप लोगों का कुछ सुझाव हो या कोई सजेशन हो तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं या दिए हुए नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, तो चलिए यही था हमारा आज का वीडियो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने सभी दोस्तों में शेयर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.